Welcome to Upscfy, let's do it together. तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Machiavelli के बारे में, first modern political thinker, father of political realism कहा जाता है, फादर ऑफ यूरोपियन सेकुलरिज्म कहा जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का लेक्चर दोस्तों। देखिए अभी तक जो हमने दोस्तों पढ़ा वो हमने पढ़े ancient Greek thoughts. Ancient Greek thoughts में हमने जाना कि जो Socrates थे उनके स्टूडेंट plato थे और उनके स्टूडेंट Aristotle थे। ये जो हमने थॉट्स पढ़े ये कहीं ना कहीं हमने 350 बीसी के आसपास पढ़े। और जो Machiavelli है उनका बर्थ होता है 1469 में, 1513 में ये अपनी बुक लिखते हैं The Prince, जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक है हमने पढ़नी है, the one of the best book written on statecraft. लेकिन जो बीच में फिफ्टीन सिक्सटीन हंड्रेड का हम देखते हैं जो गैप आता है ईयर्स का, वो कहाँ गया? इसका आंसर मैं आपको ऑलरेडी अपने previous lecture development of political thought में दे चुका हूँ। उस एरा को हम कहते हैं मेडिवल एरा। मेडिवल एरा जो था एक एज ऑफ रिलीजन कहा जाता है उसको, एज ऑफ डार्कनेस कहा जाता है, क्योंकि हमने जब देखा कि एंशिएंट ग्रीक थॉट्स में रीज़न जो था, रीज़न, ठीक है, रीज़न लोगों को डोमिनेट करता है दोस्तों, और जो रीज़न था वो प्राइमरी इंपॉर्टेंस दी जाती थी उसको। लेकिन विद द टाइम जो था रिलीजन ने इसको ओवरकम कर दिया, राइट, और रिलीजन ने रिप्लेस कर दिया रीज़न को। तो जो रिलीजन ने जब रिप्लेस कर दिया उस ईरा को मेडिवल एरा कहा जाता है, और वो डार्कनेस की एज थी, कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, कोई एनलाइटनमेंट नहीं हुई, सिर्फ चर्च जो थे वो पावरफुल बनते गए और आहिस्ता आहिस्ता करप्ट बनते गए। दे वर सो पावरफुल कि उस, उनको even they were having the right to execute someone. आप समझ रहे हैं कितना पावरफुल बन गए चर्च। और इसी के साथ जो था वो मेडिवल पीरियड के कोई development of political thoughts actual में हुई नहीं, और इसलिए हम लोग वो एरा को नहीं पढ़ते और ना ही वो हमारे सिलेबस में है। लेकिन मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट की शुरुआत कर दी यहाँ पे Machiavelli ने। Machiavelli ने क्या किया, रिलीजन, एथिक्स, मोरालिटी को सेपरेट किया उन्होंने पॉलिटिक्स से। उन्होंने बताया, Machiavelli ने बताया कि किस तरह से एक रूलर को रूल करना चाहिए अगर उसे एक सक्सेसफुल रूलर बनना है। पहली बार एक बुक लिखी गई स्टेट्स क्राफ्ट पे, समझ रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ से एक मॉडर्न हमारे पॉलिटिकल थॉट्स की शुरुआत होती है, फिर इस लेगेसी को आगे हॉब्स कंटिन्यू करते हैं। तो हम आज Machiavelli के बारे में जानने वाले हैं। As you know I start my lecture with the quotation. तो आज की कोटेशन है दोस्तों, I will win, maybe not immediately but definitely. आप लोग हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, आप लोग हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे, कोई भी डाउट्स हो we are available for you. देखिए दोस्तों आज हमारे जो इस लेक्चर के ऑब्जेक्टिव्स हैं, हम Life Sketch of Machiavelli पढ़ेंगे, बहुत ज़रूरी है जानना। मैं आपको बता चुका हूँ, कभी भी कोई पॉलिटिकल थॉट्स आपको पढ़ने हो तो पॉलिटिकल थॉट्स जो होते हैं वो दो चीज़ों से बने होते हैं, that is time and space. जब आप किसी थिंकर को पढ़ेंगे तो आपको ये दो चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम वो इंट्रोडक्शन में हम पढ़ेंगे आज सारा, उनकी कौन सी बुक्स थी, उनके क्या मायने हैं, वो सारा जानेंगे। Perspective of Machiavelli as a thinker, क्या थी सोच उनकी। जैसे plato हमने पढ़ा, plato was an idealistic, right, वो आइडियलिस्टिक अप्रोच रखते थे, यूटोपियन कंसेप्ट्स थे उनके, राइट। तो यहाँ पे Machiavelli की क्या कंसेप्ट रही, Human Nature. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि व्यूज़ ऑन Human Nature. अब हम देखिए दोस्तों, अब जैसे हम मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट्स पढ़ना शुरू करेंगे, अब Machiavelli पढ़ेंगे, Machiavelli के बाद हमने सोशल कंट्रैक्चुअलिस्ट पढ़ने हैं। सोशल कंट्रैक्चुअलिस्ट जो थिंकर थे, कंट्रैक्चुअलिस्ट जो थिंकर थे दोस्तों, उसमें आ जाता है आपके Hobbes, Locke and Rousseau, right. आपके ये तीन, तीन थिंकर जो हैं वो सोशल कंट्रैक्चुअलिस्ट में आ जाते हैं दोस्तों। तो सोशल कंट्रैक्चुअलिस्ट क्या होते हैं, वो कहते हैं उनके, वो अपने जो पॉलिटिकल थॉट्स हैं शुरुआत करते हैं Human Nature से, बताते हैं कि Human Nature क्या है, अच्छी है बुरी है, और उस Human Nature के कारण क्या सर्कमस्टांसेस बने, ऐसे क्या सर्कमस्टांसेस बने कि लोग आपस में एक साथ आए और उन्होंने एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया, राइट, सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया, और जिस सोशल कॉन्ट्रैक्ट का आउटकम क्या था दोस्तों, स्टेट आउटकम होता है उसका। तो इस तरह से व्यूज़ जो है Human Nature पे यहाँ पे पॉलिटिकल थॉट्स रखते थे, फिर बताते थे कि Human Nature के कारण ही ऐसा है कि लोगों को साथ में आना पड़ा और एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ा और स्टेट उसका आउटकम आया दोस्तों। तो ये हम आज जानेंगे। फिर हम जानेंगे दोस्तों कि Machiavelli is the child of Renaissance. देखिए, every thinker is a child of his time, right. जो जिस समय में पैदा होता है वही थॉट्स और वही चीज़ों को उस वो इम्पैक्ट करता है थिंकर के, और उसी से रिलेटेड उसके पॉलिटिकल थॉट्स रहते हैं। लेकिन कहा जाता है कि this statement is more true for Machiavelli. Machiavelli was the child of Renaissance, ये लेस्की ने कहा है, बहुत बढ़िया थिंकर है लेस्की। लेस्की ने कहा है कि he was the child of Renaissance. Foundation of modern political thoughts, किस तरह से हमारे मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट्स की फाउंडेशन यहाँ से शुरू होती है। सेकुलरिज्म का कंसेप्ट आता है, पॉलिटिक्स को एथिक्स और मोरालिटी से अलग रखा जाता है, नेशन स्टेट का कंसेप्ट आता है, टेरिटोरियल स्टेट का कंसेप्ट रखा जाता है। किस तरह से एक इंटरनेशनल रिलेशंस की बात भी कहीं ना कहीं की जाती है कि अपने नेबर्स के साथ या बाकी नेशंस के साथ किस तरह रिलेशन रखने चाहिए। नेशन स्टेट का कंसेप्ट आता है, नेशनलिज्म का कंसेप्ट इमर्ज होता है। बहुत बढ़िया थॉट्स है Machiavelli के। फिर आज तो नहीं पर नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों फिर प्रिंस डिस्कोर्स हम पढ़ेंगे, जानेंगे कि प्रिंस को क्या सजेशंस दिए हैं, theory of state on religion and the critical evaluation, और जो हमारी पॉलिटिकल साइंस पर्सनल डिक्शनरी है ही है दोस्तों, वो तो करना ही है। अब जानते हैं लाइफ स्केच। देखिए, फ्लोरेंस इटली में पैदा हुए ये Machiavelli, 1469 में पैदा हुए, 1527 तक इनकी लाइफ रही, 1513 में इन्होंने बुक लिखी The Prince. देखिए दोस्तों, Machiavelli जो थे ये गवर्नमेंट में सर्व भी कर चुके थे, काफ़ी बड़े-बड़े पब्लिक ऑफिसेज में सर्व किया था। He also served as a diplomat, secretary in the government of Florence. तो इनको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन थी कि किस तरह से गवर्नमेंट काम कर रही है, क्या-क्या मसले हैं गवर्नमेंट में, क्या प्रॉब्लम्स हैं, कहाँ करप्शन है, कैसे होती है, कैसे इसको बेहतर बना सकते हैं। तो he was having the first hand information about all this thing.
और Machiavelli जो थे ना वो बहुत बड़े नेशनलिस्ट और पेट्रियाटिक थे। वो चाहते थे कि मेरे यूनिफाइड हो पूरा इटली, वो अभी हम जानेंगे किस तरह से। लेकिन जहाँ हम बात करें कि यहाँ पे कि Machiavelli को चाणक्य से कंपेयर किया जाता है दोस्तों, विष्णु गुप्ता जिनका नाम था एक्चुअल में, जिनको हम चाणक्य भी बोलते हैं, चाणक्य नीति बहुत फेमस है, तो चाणक्य से कंपैरिजन किया जाता है। कहा जाता है जो Machiavelli यूरोप के लिए रहे हैं उसी तरह चाणक्य इंडिया के लिए रहे हैं। पूरा इन्होंने भी बताया कि किस तरह से स्टेट क्राफ्ट के रिलेटेड इन्होंने इंफॉर्मेशन दी, किस तरह से किंग को रूल करना चाहिए, किस तरह से उसके रिलेशंस होने चाहिए नेबर कंट्री से, एनिमी से कैसे डील करना है, अपने सब्जेक्ट्स मतलब सिटीजन से कैसे डील करना है, सब बहुत बढ़िया इंफॉर्मेशन चाणक्य ने अपने रूलर के लिए लिखी है। उसी तरह Machiavelli ने एक प्रिंस को बताया है कि किस तरह से आपको भैया रूल करना है, क्या डूज हैं क्या डोंट्स हैं, बहुत बढ़िया तरीके से बताया। और इवन कहा जाता है दोस्तों कि जो हमारी ex prime minister Indira Gandhi ji थी वो अपने साथ द Prince बुक कैरी करती थी और वो मतलब उसको रेफर करती थी कि स्टेट क्राफ्ट का आर्ट जानने के लिए किस तरह से हम डील कर सकते हैं डिफरेंट पॉलिटिकल सिचुएशंस को। देखिए पंडित नेहरू जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने अपनी बुक डिस्कवरी ऑफ इंडिया में चाणक्य को इंडियन Machiavelli कहा है। इससे आप जान सकते हैं कि Machiavelli की जो यूरोप में क्या इंपॉर्टेंस है और चाणक्य की इंडिया में क्या इंपॉर्टेंस है दोस्तों। सबसे ज़्यादा लेकिन क्रिटिसाइज्ड हैं, मोस्ट प्रैक्टिकल थिंकर हैं, उसके बाद भी सबसे ज़्यादा क्रिटिसाइज्ड हैं। अभी भी इनके जो स्टेट क्राफ्ट पे बुक है लोग आज भी फॉलो करते हैं, आज भी उसको रेफर करते हैं, लेकिन फिर भी इनको नेगेटिव कॉनोटेशन दिया गया है, नेगेटिवली इनको ट्रीट किया जाता है। आप, आपको मैं बताऊं दोस्तों, गांधी जी ने अपने पॉलिटिकल थॉट्स में Machiavelli को जो है वेस्टर्न का विलन कहा है, और जो शेक्सपियर है उन्होंने विलन की जगह मैकियावेलियन वर्ड यूज़ किया है टू रिप्रेजेंट कि ये कोई बुरा आदमी है। तो इस तरह से, लेकिन फिर भी इनको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल थिंकर कहा जाता है। आज भी इनकी स्टेट्स क्राफ्ट पे जो नीतिज़ हैं, जो इनके पॉइंट्स हैं, जो इनके व्यूज़ हैं, गाइडलाइंस हैं, डूज हैं, डोंट्स हैं, वो सब फॉलो होते हैं दोस्तों। तो अब बात करते हैं कि इनका मकसद क्या था एक्चुअली ये बुक लिखने का। देखिए जो इटली था ना 1469 के आसपास, इटली जो था 1469 के आसपास, it was sub divided into the five feudal states. पांच फ्यूडल स्टेट्स में ये डिवाइडेड था। और देखिए जैसे आप देख सकते हैं ये फ्यूडल स्टेट्स हैं, ये आपस में मिलान भी था, यहाँ पे फ्लोरेंस है ये जहाँ ये पैदा हुए थे, तो ये आपस में लड़ते रहते थे। They were in continuous war with each other. इसके पीछे रीज़न क्या था कि चर्च जो थे वो सबसे ज़्यादा पावरफुल थे, और चर्च जो थे वो किंग्स को अपने अकॉर्डिंगली मोल्ड करते थे, कहते थे कि भैया तुम ऐसे करो वैसे करो, और आपस में इनको लड़ा के वो खुद रूल करते थे। And the church were all powerful. और आप देखेंगे टाइम, देखिए इटली जो था ना, इटली बहुत एडवांस था अपने टाइम पे। और यहाँ पे जो रोमन एम्पायर में जो चर्च, आपको पता है मैंने बताया कि रोमन एम्पायर कैसे स्टैब्लिश हुआ और वो एक रिलीजन वहाँ स्टैब्लिश क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करते थे। तो चर्च की जो चेयर होती थी वो इटली में होती थी, तो पोप यहाँ पे भी होते थे। तो पोप जो थे वो किंग को अपने अकॉर्डिंगली मोल्ड करते थे और उनको आपस में लड़ा के रखते थे ताकि उनका फ़ायदा रहे, उसमें कोई एक पावरफुल किंग ना बन सके।
और इसी चीज़ को लेके Machiavelli थोड़े वरीड थे। Machiavelli का मानना था कि अगर हम इसी तरह लड़ते रहेंगे या डिवाइडेड रहेंगे तो एक्सटर्नल एनिमीज जो हैं वो हमारे पे कभी भी अटैक कर सकती हैं और हमारे को ईजिली किसी भी वॉर में हरा सकती हैं। तो इटली जो था उस समय करप्ट था, डिवाइडेड था। Machiavelli सिर्फ इतना चाहते थे कि इटली यूनिफाइड हो, आपस में एक नेशन बन जाए ताकि पावरफुल नेशन बन सके। He wanted to promote nationalism instead of religionism, या रिलीजन की जगह वो नेशनलिज्म को प्रमोट करना चाहते थे टूवर्ड्स या among the citizens of the Italy. तो इससे क्या होगा, यूनिफिकेशन होगी इटली की, इटली पावरफुल नेशन बनेगा, एक पावरफुल रूलर के अंदर होगा तो वो it will be better to it will be better Italy के लिए, और इटली अच्छे से डील कर पाएगा अपनी एक्सटर्नल एनिमी से। बात करते हैं फिर उनको हमने देखा जैसे चाइल्ड ऑफ रेनेसेंस कहा जाता है और इनको लेस्की ने ये टैग दिया है, और जो इनके व्यूज़ हैं अपने टाइम के कम्प्लीटली रिफ्लेक्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जब ये Machiavelli पैदा हुए, ये जो एज थी ये ट्रांजिशनल एज कहा जाता है इसको, ट्रांजिशनल एज, राइट। और ट्रांजिशनल एज का क्या हुआ कि मेडिवल जो आपकी मेडिवल एज थी दोस्तों वो एंड की तरफ जा रही थी, मेडिवल एज जो थी वो एंड हो रही थी और आपकी मॉडर्न ईरा जो है वो स्टार्ट हो रहा था, मॉडर्न ईरा यहाँ पे स्टार्ट हो रहा था दोस्तों। तो ट्रांजिशनल एज थी। इवन, इवन जो ब्रायन नेल्सन है जिनकी हम बुक देखते हैं, रेफर करते हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट्स के लिए, उन्होंने Machiavelli को ट्रांजिशनल थिंकर कहा है। कहा he is a transitional thinker because उस समय मेडिवल एज जो थी वो ख़त्म हो रही थी और मॉडर्न एरा स्टार्ट हो रहा था, तो उनके बीच में थे। तो ये अपने टाइम के पूरी तरह से व्यूज़ को रिफ्लेक्ट करते हैं। देखिए आप अगर जानेंगे जो ट्रांजिशनल एज मैंने आपको कहा, इस समय यूरोप में क्या हो रहा था, यूरोप में रेनेसेंस था, एनलाइटनमेंट रेवोल्यूशन चल रहा था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था, जियोग्राफिकल एक्सप्लोरेशन हो रही थी, राइट। जियोग्राफिकल एक्सप्लोरेशन फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में कितनी एक्सप्लोरेशन, इवन इंडिया भी फिफ्टीन सेंचुरी की अर्ली फिफ्टीन सेंचुरी में यूरोप ने डिस्कवर किया था। तो यहाँ पे हम देखेंगे जियोग्राफिकल एक्सप्लोरेशन कारण, एक्सप्लोरेशन के कारण Machiavelli देते हैं कि हमें टेरिटरी अपनी एक्सपैंड करनी चाहिए। वहाँ पे कैपिटलिज्म का उस समय दौर चल रहा था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था, तो इसलिए Machiavelli थोड़ी मटीरियलिस्टिक बन गए। फिर उसके बाद एनलाइटनमेंट एज थी, रीजन को जो था वो प्राइमरी इंपॉर्टेंस दी गई। रेनेसेंस था, एज ऑफ रिलीजन को चर्च की जो, जो अथॉरिटी थी उसको लिमिटेड किया, सिर्फ रिलीजन से रिलेटेड, पॉलिटिक्स में इंटरफेयर उसकी रोकी गई। तो ये हम अभी सब जानेंगे। तो इस तरह से Machiavelli के थॉट्स को इन्होंने इंपैक्ट किया। देखिए मेडिवल एज एक खत्म हो रही थी और मॉडर्न एज यहाँ पे स्टार्ट हो रही थी। एज ऑफ रेनेसेंस, रीजन का ग्रोथ होता है, साइंस का ग्रोथ होता है, राइट। तो यहाँ पे इनको इसलिए ये ट्रांजिशनल थिंकर कहा जाता है और या चाइल्ड ऑफ रेनेसेंस भी कहा जाता है। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, इनको फादर ऑफ यूरोपियन सेकुलरिज्म कहा जाता है दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट है। देखिए सेकुलरिज्म जो है वो कंसेप्ट इन्होंने इमर्ज किया, इन्होंने बताया कि हमें जो है भैया रिलीजन को पॉलिटिक्स से सेपरेट रखना है। रिलीजन जो है एक पर्सनल अफेयर है, इसको अपने घर तक रखें या चर्च तक रखें, लेकिन इसको पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व ना करें। ड्यूल मोलारिटी का कंसेप्ट देते हैं। मोलारिटी कहते हैं कि मोलारिटी जो होती है प्लस एथिक्स जो होते हैं, देखिए मोलारिटी, एथिक्स और रिलीजन, इन तीनों का Machiavelli कहते हैं पॉलिटिक्स से कुछ भी लेना देना नहीं है ना, इन तीनों का पॉलिटिक्स से कुछ, देखिए यहाँ पे ये सही बात कर रहे हैं पॉलिटिक्स के बारे में। अगर हम एथिक्स को, मोरालिटी को, रिलीजन को ले आए तो ये कहीं ना कहीं फिलोसफी से रिलेटेड चला जाएगा। अगर हम Political Science की बात करेंगे तो इन्होंने कहा politics is all about the भैया management of power, management of power, how you manage your power, और किस तरह से आपको do and don'ts है वो भी इन्होंने डिटेल में बताया है। और यहीं पे जब ये कहते हैं कि politics is just about management of power, तो यहाँ पे इनको इसलिए इनको father of political Realism का कंसेप्ट दिया जाता है। देखिए father of political Realism का, देखिए रियलिज्म जो है एक आइडियोलॉजी है, ये इंटरनेशनल रिलेशंस में भी हम पढ़ने वाले हैं। इस आइडियोलॉजी स्कूल ऑफ थॉट है जो मानता है कि जिसके पास भैया ज़्यादा पावर है उस, उसका उस चीज़, किसी भी चीज़ पे हक हो जाएगा। जैसे साउथ चाइना सी में आपने देखा कितने नेशंस थे जो अपना क्लेम कर रहे थे, लेकिन China being the most powerful अपना क्लेम जमा गया वहाँ पे भैया। तो यही रियलिज्म की आइडियोलॉजी है और यहाँ पे भी यही कहते हैं it's all about the management of power. Prince को पावरफुल होना पड़ेगा, प्रिंस को फॉक्स की तरह क्लेवर होना पड़ेगा, लॉयन की तरह करेजियस होना पड़ेगा। बहुत सारी बातें गई हैं वो हम डिटेल में देखेंगे। देखिए यूरोपियन कंसेप्ट ऑफ रेवोल्यूशन जो है ना, उसमें देखिए दो तरह से सेकुलरिज्म होता है। एक सेकुलरिज्म होता है पॉजिटिव दोस्तों, एक होता है नेगेटिव। हमारे यहाँ पे पॉजिटिव सेकुलरिज्म, पॉजिटिव सेकुलरिज्म का मतलब हो गया जहाँ पे स्टेट जो है मिनॉरिटीज़ के लिए स्पेशल राइट्स दे रही है ताकि उनको इक्वल, अ, प्ले ग्राउंड या इक्वल आप कहीं बैटल फील्ड या इक्वल आपको कहीं ग्राउंड्स मिल सके, अ, बाकी मिनॉरिटी जो मेजॉरिटी आपकी कम्युनिटी है उसके अकॉर्डिंगली, राइट, उसके, उसके तहत। तो मिनॉरिटीज़ के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसको कहते हैं पॉजिटिव सेकुलरिज्म। मतलब आपको मिनॉरिटीज़ को स्पेशल राइट, जैसे हमारे इंडियन पॉलिटी या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हम देखते हैं 25 आर्टिकल से 28 आर्टिकल जो है राइट टू रिलीजन के अंदर स्पेशल राइट्स दिए गए हैं मिनॉरिटी को अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सेटअप करने के लिए और भी बहुत चीज़ों के लिए। तो वहाँ पे एक स्पेशल प्रिविलेजेस दी गई है मिनॉरिटी को ताकि they come come in equilibrium with the majority. लेकिन जो यूरोपियन सेकुलरिज्म है that is a negative secularism. Negative secularism में क्या होता है कि चर्च का काम सिर्फ अपना रिलीजियस अफेयर तक, स्टेट का काम पॉलिटिक्स तक सिर्फ काम है। तो किसी भी रिलीजन को या किसी भी मिनॉरिटी या किसी भी तरह के, अ, आप कहें कि कस्टम्स या किसी तरह की कम्युनिटी को कोई भी स्पेशल राइट्स नहीं दिए जाएँगे। Everyone will be treated equally. बस यही सेकुलरिज्म है कि हर एक को एक तरह से ट्रीट किया जाएगा। उसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड का एक कंसेप्ट आ गया कि सबके लिए एक ही लॉ है, किसी को कोई भी स्पेशल राइट्स नहीं है। तो यहाँ पे इसलिए जो यूरोपियन सेकुलरिज्म है it is a negative, uh, secularism, okay. तो यूरोप ने क्या था, बहुत सारी हम देखते हैं रिलीजियस वॉर देखी, वहाँ पे कितनी सारी रिलीजियस वॉर हुई और स्कॉलर्स जो थे वो एडवोकेट करते थे कि भैया आप बस करो, इतनी वॉर मत करो, रिलीजन और पॉलिटिक्स को सेपरेट कर दो, चर्च की अथॉरिटी को लिमिटेड करो सिर्फ गॉड से रिलेटेड अफेयर से रिलेटेड, राइट। और पॉलिटिक्स जो है वो किंग को, देखिए इस समय क्या होता था, जो किंग था ना किंग कहता था I have a divine origin, right. इस समय डिवाइन ओरिजिन ऑफ थ्योरी चलती थी, थ्योरी ऑफ स्टेट चलती थी, डिवाइन ओरिजिन, मुझे गॉड ने भेजा है रूल करने के लिए। पोप कहता था कि I am a representative, I am a representative of God, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात कर रहे हैं डिवाइन ओरिजिन की, और वो बात कर रहे हैं यहाँ पे कि I am the representative of God, मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल। तो इन दोनों के बीच में भैया कॉन्टीन्यूसली टसल चलती रहती थी, काफ़ी लड़ाई हुई, काफ़ी ब्लड शेड होती है। हम देखते हैं जैसे हॉब्स इसके बाद आएंगे, उस समय भी एक सिविल वॉर चल रही होती है। तो सब चाहे स्कॉलर्स थे उस समय, तो वो एडवोकेट करने लगे कि भाई करो, लेकिन Machiavelli आए, लिखा इन्होंने फर्स्ट टाइम कि भाई सेपरेट कर देना चाहिए और तभी आपकी स्टेट जो है वो यूनिफाइड होगी, नेशनलिज्म लोगों में कंसेप्ट आएगा और हमारी स्टेट जो है वो ज़्यादा पावरफुल बन पाएगी। दोस्तों बात करते हैं द Prince बुक की, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों, best book ever written in the field of statecraft. बहुत बढ़िया तरीके से बताया कि रूलर को किस तरह से रूल करना चाहिए, क्या-क्या डूज हैं, क्या-क्या डोंट्स हैं, बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों। How to run the state पूरा डिटेल में। देखिए अगर हम यहाँ पे थोड़ी सी बात करें, हम अगर plato की बात करें, plato ने फिलोसफर किंग का कंसेप्ट दिया। फिलोसफर किंग को उन्होंने बताया कि फिलोसफर किंग हमारा बनेगा कैसे, एडुकेशन होगी पचास साल की, फिर उसके बाद उनको वर्चुअस होगा, रीजन डोमिनेटिंग होगा, तो फिर हमारा फिलोसफर किंग बन जाएगा। लेकिन वो रूल कैसे करेगा, स्टेट क्राफ्ट क्या होगा, कैसे रू-, मतलब वो चीज़ें नहीं बताई दोस्तों कि how he will या she will rule. उस चीज़ का आंसर दिया हमारे Machiavelli ने। Machiavelli ने बताया कि कैसे स्टेट को रन करना चाहिए, कैसे स्टेट को चलाना चाहिए, वो अपनी द Prince बुक में बताया दोस्तों। फिर उसके the discourse and the art of war लिखी है, ये भी Machiavelli की बड़ी फेमस बुक्स हैं। इसमें भी वो आगे फर्दर इटली के लिए ही क-, लिखते हैं कि इटली को कैसे और पावरफुल बनना चाहिए, राइट। तो Prince की बात करेंगे, Prince एक एकेडमिक वर्क नहीं है कोई Political Science में दोस्तों, but it's art of governance, art like how to you know how to run the state दोस्तों। It's a kind of advice and address to any ruler जो चाहता है कि देखिए इन्होंने कहा politics is all about the management power, आप कैसे वो पावर आप गेन करेंगे, कैसे आप पॉलिटिक्स में रह-, सर्वाइव कर पाएंगे और कैसे अपनी स्टेट को पावरफुल बना पाएंगे, वो सब जो एडवाइस है Prince ने अपनी, अ, Machiavelli ने अपनी द Prince बुक में एक रूलर को दी है दोस्तों। बात करते हैं इनको father of political Realism भी कहते हैं। पॉलिटिकल रियलिज्म देखिए इसलिए कहा जाता है बिकॉज ये मानते हैं कि इन्होंने जो है रियलिज्म क्या होता है, it's a power view of the politics, ठीक है। और ये मानते हैं कि politics is all about the management of power दोस्तों। मटेरियलिस्ट है, देखिए मैंने आपको बताया उस समय कैपिटलिज्म बड़ा प्रमोट हो रहा था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था, चाइल्ड ऑफ रेनेसेंस थे, उस समय जो चीज़ें चल रही थी वहाँ पे वो उन्होंने बहुत इंपैक्ट डाला Machiavelli पे। तो यहाँ कहीं ना कहीं उनको मटेरियलिस्ट बनाया। उन्होंने बताया मैटर इज रियल, आइडियलिस्टिक नहीं थे, आइडियाज़ में बिलीव नहीं करते थे, मैटर जो है वही रियल है भैया, मैटर जो है वही रियल है। और इंसान की जो नेचर है it is also materialistic by like वो बाय बर्थ या बाय नेचर ही मटेरियलिस्टिक है मैन। तो यहाँ कहीं ना कहीं कैपिटलिज्म जो उस समय कंसेप्ट था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो उन्होंने उसने इम्पैक्ट डाला Machiavelli की थिंकिंग पे और उन्होंने ये कंसेप्ट दिया। मटेरियलिस्टिक उनकी नेचर बनी, पॉलिटिकल थॉट्स जो थे वो मटेरियलिस्टिक से ज़्यादा रिलेटेड थे Machiavelli के। बात करेंगे दूसरे की, एलिटिस्ट थे। देखिए कॉमन मैन और प्रिंस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस किया। अगर इंसान की कोई लाइफ की जो कॉमन मैन है, अगर थोड़े उन्होंने माना कि जो कॉमन मैन है उसके लिए कोई मोरालिटी नहीं होती, अगर प्रिंस चाहे तो प्रिंस के लिए कोई मोरालिटी नहीं है, वो कॉमन मैन को कभी भी किसी तरह दबा सकता है। तो प्रिंस के लिए एक अलग रूल था और जो आपके क्या कहते हैं सब्जेक्ट्स थे, सिटीजन्स थे, उनके लिए अलग रूल था। यहाँ पे इन्होंने एक कंसेप्ट दिया है ड्यूल मोरालिटी का दोस्तों। ड्यूल मोरालिटी, ड्यूल मोरालिटी में ये कहते हैं कि जो किंग है, किंग के लिए भैया कोई मोरालिटी नहीं है, किंग के लिए कोई मोरालिटी नहीं है, वो जो चाहे कर सकता है, जो उसका डिसीजन होगा वही सही है। लेकिन जो सिटीजन्स हैं, राइट, जो सिटीजन्स हैं उनके लिए भैया मोरालिटी है, they can not go against the prince. समझ रहे हैं आप दोस्तों? तो कहीं ना कहीं एक प्रिंस और कॉमन मैन के बीच में यहाँ पे वो डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं दोस्तों। अब बात करते हैं पर्पस क्या था उनके इतने थॉट्स देने का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा भी जाता है कि पर्पस Machiavelli ये अपने आप के बड़े सारे आंसर्स में यूज भी कर सकते हैं। देखिए जैसा मैंने बताया कि नेशन स्टेट कंसेप्ट जो था वो इमर्ज हो रहा था उस समय, इटली वॉज लेकिन still divided into the five feudal states, पांच फ्यूडल स्टेट्स में, और they were fighting among the themselves. Italy was vulnerable to the external attacks, किसी भी एक्सटर्नल एनिमी जो थी वो उन पर अटैक कर सकती थी। लेकिन जो थे Machiavelli वो चाहते थे कि इटली जो है वो कंसोलिडेट हो, एक यूनिफाई हो और एक मतलब major power as a emerge हो वहाँ पे, emergence of Italy as a nation state and the major power. और इटली उस समय बताया आपको रोमन चर्च जो थी उसकी सीट थी, और जो चर्च थे they were all powerful and having even the right to execute someone. Pope और किंग के बीच में टसल चलती रहती थी। और जब Machiavelli आपको मैं बताऊं इनको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस था जॉब में होने का, टॉप पोस्ट पे रह चुके हैं, पब्लिक ऑफिसेज में रह चुके हैं, तो इनको पता था कि जो मेन रीज़न है जो इटली को डिवाइड करके रखा हुआ है, जो इटली को इस समय इतनी बुरी कंडीशन में लाया है, that is because of the rule of the church. Because उस समय तक चर्च जो थे वो थोड़े करप्ट हो गए थे और चर्च जो थे वो डोमिनेटिंग बहुत ज़्यादा थे दोस्तों। तो कहीं ना कहीं एक टसल चल रही थी किंग और चर्च के बीच में, तो जिस टसल के कारण लॉस किसका हो रहा था, इटली का हो रहा था। तो ये चाहते थे कि चर्च जो है वो सिर्फ प्राइवेट स्फेयर तक रहे, एक रिलीजन तक उसकी जो आपकी अथॉरिटी है वो सिर्फ रिलीजन तक रहे, लेकिन जो प्रिंस हैं वो एक ऑल पावरफुल प्रिंस बने और पूरे इटली को, पूरे इटली को यूनिफाई करे और पूरे इटली पे रूल करे। समझ रहे हैं दोस्तों?
बात करते हैं अब Human Nature की। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये Human Nature के बारे में जानना। देखिए हॉब्स जो हम इसका पढ़ेंगे, हॉब्स जो थॉमस हॉब्स थे वो भी यही मानते थे कि इंसान जो है वो बड़ा सेल्फिश होता है, बड़ा ग्रीडी होता है। तो यहीं कहीं ना कहीं जो Machiavelli के थॉट्स हैं Human Nature, वो भी यही कहते हैं कि इंसान जो है सेल्फिश है, अनग्रेटफुल है, फ्रिकल माइंडेड है, कॉवर्ड है, एवोरिशियस है। देखिए आपको मैं एक चीज़ बताऊं दोस्तों, जो Machiavelli की मेथडोलॉजी या अप्रोच थी ना, वो हिस्टोरिकल अप्रोच थी, हिस्टोरिकल मेथडोलॉजी थी और इंडक्टिव मेथडोलॉजी थी। मैंने आपको बताया इंडक्टिव डिडक्टिव में क्या फ़र्क होता है। डिडक्टिव मेथडोलॉजी में हम लोग प्री कंक्लूजन्स देते हैं, राइट, लेकिन इंडक्टिव मेथडोलॉजीज में हम फैक्ट्स के बेसिस पे अपनी कंक्लूजन निकालते हैं। तो जो Machiavelli थे उनके Human Nature पे जो थॉट्स थे वो हिस्ट्री बेस्ड थे और वो कहते थे कि जो Prince है, Prince को दो चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है, एक तो हिस्ट्री और एक तो दोस्तों ह्यूमन साइकोलॉजी। ह्यूमन साइकोलॉजी, ये दो चीज़ें Prince के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और अगर ये इंसान Prince अच्छे से ये चीज़ें समझ जाए तो वो और अच्छे से रूल कर सकता है। तो Machiavelli ने जो Human Nature के बारे में अपने व्यूज़ दिए हैं, उन्होंने कहा मैंने हिस्ट्री को एनालिसिस किया है, हिस्ट्री को समझा है, हिस्ट्री के बेसिस पे मैं ये कंक्लूजन दे रहा हूँ। और हिस्ट्री जो है वो भैया सबसे बेस्ट गाइड है टू पॉलिटिक्स। आपको जैसे हम बोलते हैं कि हिस्ट्री रिपीट्स इन इटसेल्फ, तो वही मानते थे Machiavelli कि हिस्ट्री के थ्रू ही हम जान सकते हैं किसी रीजन के बारे में, किसी लोगों के बारे में कि लोग कैसे हैं, क्या है और ये एरिया क्या है। तो पूरी डिटेल्स जितनी भी Prince को रूल करनी है तो दो चीज़ें उसको भैया ध्यान रखनी है, एक तो ह्यूमन साइकोलॉजी और एक तो हिस्ट्री। हिस्ट्री बात जानना बहुत ज़रूरी है। और through out the human history जो Machiavelli ने जाना कि Human Nature जो है वो एक जैसी ही रही, और वो क्या नेचर थी, सेल्फिश, अनग्रेटफुल, फ्रिकल माइंडेड, और man can easily change the side, coward, avaricious, right. तो ये सब हमारी Human Nature के बारे में इन्होंने Machiavelli ने कहा है। देखिए जो Machiavelli है ना, वो मानते हैं कि इंसान सेल्फिश है। वो सबसे पहले, अब मैं थोड़ा इसको डिटेल में बताता हूँ, वो सबसे पहले यही कहते हैं कि इंसान को सबसे ज़्यादा जो प्यार है वो अपना इंटरेस्ट है, और सबसे ज़्यादा जो उसके लिए इंपॉर्टेंट है वो उसका अपना इंटरेस्ट है, बाकी चीज़ें बाद में। अनग्रेटफुल, अगर आप, अगर आप किसी को, अगर आप किसी इंसान को फेवर भी कर देंगे ना दोस्तों, जितना मर्जी फेवर कर लें आप किसी को, लेकिन वो भूल जाएगा। अगर किसी Prince ने, अगर किसी Prince ने किसी को कभी कोई माफ़ी भी दे दी किसी सज़ा के लिए, उसको माफ़ कर दिया, लेकिन बाद में उस बंदे का इंटरेस्ट कहता है कि he should go against the prince, तो वो चला जाएगा, राइट। तो वो कहता है कि अनग्रेटफुल है Human Nature, सेल्फिश तो है, चलो वो अपनी इंपॉर्टेंस दे रहा है प्राइमरी अपनी इंटरेस्ट को, लेकिन वो अनग्रेटफुल है। आप जितना मर्जी Prince फेवर कर ले वो उसको भूल जाएगा अगर उसका इंटरेस्ट उस चीज़ को डिमांड करेगा दोस्तों। फिर कहते हैं फिकल माइंडेड है, man can easily change the side, कि ऐसा नहीं है कि अगर उसने डिसीजन लिया कि मैं इस साइड रहूंगा तो यहीं पे रहेगा लाइफ टाइम, नहीं, वो अपना साइड भी चेंज कर सकता है। कॉवर्ड है, कहते हैं, देखिए Machiavelli कहते हैं there is, there is a presence of element of fear. जो इंसान है उसके अंदर एक एलिमेंट ऑफ फेयर है, इनसिक्योरिटी है, और इसी के कारण वो जो है Prince को उन्होंने कहा है कि Prince जो है प्रिंस को इसी के बेसिस पर सजेशन देते हैं कि prince is better to be feared rather than loved. It is better कि लोग जो है प्रिंस से डरें कि ना कि उसको प्यार करें। अगर वो प्यार करेंगे, उसे डर नहीं होगा तो लोग can go, people can go against the subject, citizens can go against the prince. लेकिन प्रिंस को जो समझना है कि इंसान जो है वो कॉवर्ड होता है, उसकी Human Nature है Machiavelli के अकॉर्डिंग, और वो जो है उसमें एलिमेंट ऑफ फियर प्रेजेंट होता है, और इसका फ़ायदा लेके प्रिंस को अपने सब्जेक्ट्स को, सिटीजन्स को अपने से डरा के रखना चाहिए। एक्सट्रीमली ग्रीडी है, प्रॉपर्टी के लिए बहुत ज़्यादा प्यार है। देखिए प्रॉपर्टी के लिए एक बहुत बड़ी लाइन बोली है उसने, अ, Machiavelli. Machiavelli कहते हैं कि man is so touchy about property कि भैया मैन जो है will sooner forget the death of his father या his family, but he can not forget the loss of property. देखिए समझिए यहाँ पे कितना प्यार है इंसान को प्रॉपर्टी से एज पर Machiavelli, कि इंसान अपने फादर की डेथ को भूल सकता है लेकिन he can not forget the loss of his property. और इसी के बेसिस पे जो प्रिंस हैं उनको Machiavelli कहते हैं कि भैया king should never interfere in the property and the wives of his subject. अगर आप उसकी प्रॉपर्टी और उसकी वाइफ्स के रिलेटेड में आप अगर इंटरफेयर करेंगे तो पीपल या सिटीजन्स will revolt या will go against the you. तो इसलिए प्रॉपर्टी से इंसान को बहुत प्यार है और प्रॉपर्टी के लिए इंसान को कभी नहीं करना चाहिए। देखिए यहाँ पे लिखा vice prince will never confiscate its citizens property, और क्योंकि इंसान जो है they never forget the loss of his patrimony, अपनी प्रॉपर्टी से रिलेटेड का लॉस कभी नहीं जाएगा। और और जो किंग है उनको एक और सजेशन देते हैं कि he should do not touch the woman of citizens, right, क्योंकि मैन जो है they are very possessive of their women. तो प्रॉपर्टी को लेके यहाँ पे बताते हैं कि इंसान एक्सट्रीमली ग्रीडी है तो किंग को उस चीज़ में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये मैं एक आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। देखिए इसमें क्या होता है, ये मैं समझा रहा हूँ कि किस तरह से प्रिंस को उन्होंने जो ऑल पावरफुल एब्सोल्यूट अथॉरिटी और किस तरह से जो डिफरेंट सजेशन है वो दी। इन्होंने कहा और वो जो रूल है कहीं ना कहीं कैसे जस्टिफाई कर रहे हैं बेस्ड ऑन Human Nature, ये हम अभी जानेंगे दोस्तों। देखिए कहते हैं इंसान जो है बहुत बुरा है, ग्रीडी है, सेल्फिश है, राइट, कॉवर्ड है, ये सब चीज़ें हैं, तो इसलिए इंसान जो है उनमें आपस में कन्फ्लिक्ट और कंपटीशन चलता रहता है। तो सिक्योरिटी और सर्वाइवल जो है इंसान का वो हमेशा रिस्क पे रहता है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक लॉ स्टेटनेस, जो लॉलेसनेस रहती है, स्टेट ऑफ लॉलेसनेस रहती है, एनार्की रहती है। तो इसको ओवरकम करने के लिए इंसान को जो एनार्की को एंड करने के लिए या लॉ एंड ऑर्डर लाने के लिए, सोसाइटी को बचाने के लिए वी नीड अ प्रिंस जो डेमोक्रेट डेस्पॉट, मतलब कि individual with the absolute power, right, इतना पावरफुल हो वो किंग ताकि वो जो ह्यूमन की बैड नेचर है जिसके कारण ये सारे कन्फ्लिक्ट पैदा हो रहे हैं इसको ये ओवरकम कर सके। और उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें प्रिंस चाहिए। तो प्रिंस कौन होगा वो अभी हम जानेंगे थोड़ी देर में दोस्तों। Foundation of modern political thought रखी है। देखिए यहाँ पे कहते हैं, देखिए Machiavelli जो है ना founder of modern political thought रखा जाता है, माना जाता है इनको। क्यों माना जाता है? पावर पॉलिटिक्स की बात करते हैं। फर्स्ट एक्सपोनेंट थे जो बात करते थे कि politics is all about the power, और आज भी ये बात मानी जाती है कि politics is all about the management of power दोस्तों। He was the first to put put forward the theory of nation state की बात की है। कहीं ना कहीं जो हम देखते हैं पहले जो था रिलीजन के बेसिस पे रीजन को डिवाइड किया जाता था, लेकिन टेरिटोरियल स्टेट, नेशन स्टेट की बात जो है यहाँ पे Machiavelli फर्स्ट टाइम करते हैं। He was the first thinker who separated religion from the politics और जस्टिफाई करते हैं सेकुलर स्टेट की भाई किस तरह से मोरालिटी मोरालिटी एथिक्स रिलीजन को हमें जो फंक्शनल फंक्शनैलिटी है पॉलिटिक्स या फंक्शनैलिटी है स्टेट की उससे सेपरेट रखना चाहिए दोस्तों। ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म की बात करते हैं, यूनिफाइड करना चाहते थे इटली को, कहते थे नेशनलिज्म जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलीजनिज्म जो है इट्स अ प्राइवेट अफेयर, वो अपने तक रखें, लेकिन नेशनलिज्म के थ्रू हम जो इटली है उसको यूनिफाई कर सकते हैं दोस्तों। ऑटोनॉमी ऑफ स्टेट की first advocate of the autonomy of state की बात करते थे, कहते थे कि जो प्रिंस, द Prince है, जो प्रिंस बनेगा, he should have the absolute power, he should have the, he should be the final authority, उनको किसी चर्च या किसी पोप से पूछने की जरूरत नहीं है। ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं स्टेट की यहाँ पे। He put forward the concept of supreme sovereign state. Sovereign state के देखिए सोवरेनिटी जो है बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है स्टेट का। इवन आज के टाइम पे भी हम मानते हैं कि states are sovereign internally as well as externally. तो इसलिए यहाँ पे सोवरेनिटी की बात लाते हैं कि हमें किसी पोप से या चर्च से पूछने की जरूरत नहीं है। State is all powerful, state is sovereign, state is supreme, और वो अपनी जो है डिसीजंस खुद ले सकती है। और justify all powerful central authority यहाँ पे एक, एक जस्टिफाई करते हैं। देखिए कहीं ना कहीं हम एक मॉडर्न कंसेप्ट की तरफ बढ़ रहे हैं मेडिवल एज से, राइट। बात करते हैं कि state is an end, state अपने आप में एक एंड है और हम लोग जो हैं सिर्फ एक मीन्स है जिससे हमें ये एंड अचीव करना है। और survival of the state is the central thing. देखिए मानते हैं कि जो इटली था वो यूनिफाई होना चाहिए था, उसके लिए अगर कई लोगों की कुर्बानी भी देनी पड़ जाए तो दैट्स ओके। इंसान जो है एक जस्ट मीन है और स्टेट जो है वो एक एंड है जिसको हमें अचीव करना है थ्रू मीन्स, राइट। तो have a great insight for the art of the government और मॉडर्न डिप्लोमा के लिए कि भाई किस तरह से हमें स्टेट को रूल करना है, गवर्नमेंट किस तरह से चलानी चाहिए, हमें डिप्लोमेसी किस तरह से रखनी चाहिए, अपने आगे पीछे नेबरिंग स्टेट से कैसे रिलेशन रखने चाहिए, स्टेट के साथ या सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ कैसे डील करना चाहिए प्रिंस को। तो इन सब के बारे में यहाँ बात की गई है दोस्तों। तो आज हम इतना ही करेंगे दोस्तों। अब मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बाकी कंसेप्ट कवर करूंगा दोस्तों। तो कोई भी आपको डाउट हो दोस्तों तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं, आप हमें बता सकते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच दोस्तों, थैंक यू.